Hello friends, motivational movies में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए दो हज़ार तीन में रिलीज हुई एक ज़बरदस्त रोमांटिक मूवी Love actually को एक्सप्लेन करने वाले हैं। इस मूवी को I am D B पर seven point six out of ten की रेटिंग मिली है। दोस्तों, ये मूवी बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक है, आप दिल थाम के बैठिए। इस मूवी में हमें आठ लव स्टोरीज मिक्स करके दिखाई गई है। सभी स्टोरीज एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं। इस मूवी का हर एक कैरेक्टर दूसरे कैरेक्टर से कनेक्टेड है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। I guarantee आप ये फुल मूवी अकेले में देखेंगे तो आपको इसे समझने में घंटों लग जाएंगे। बट don't worry, आपका वो कीमती टाइम हम बचाने वाले हैं। लेकिन इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट में एक ही जगह पर सारी स्टोरीज क्लाइमैक्स तक पहुंचती है। So let's get to the story. Movie की शुरुआत में नरेटर हमें बताता है कि जब भी मुझे ख्याल आता है कि दुनिया में प्यार बाकी नहीं है, तब मैं एयरपोर्ट के अराइवल गेट की तरफ देखता हूँ। वहाँ हर कोई अपने लव्ड वंस के साथ दिल खोल कर मिलता है, क्योंकि वहाँ पर इंसान के दिल से सच्चा प्यार निकलता है। पेरेंट्स के दिल से बच्चों के लिए, कपल्स के दिल से एक दूसरे के लिए, पुराने फ्रेंड्स के दिल से फ्रेंड्स के लिए, हर किसी टाइप का प्यार देखने पर हमारे दिल को सुकून मिलता है। कहानी की शुरुआत में हम बिली मैक को देखते हैं, जो एक गाना रिकॉर्ड कर रहा था। नाइनटीन सिक्सटी सेवन में बिली मैक का एक गाना लव is all around बहुत मशहूर हुआ था और अब वो क्रिसमस पर उसी का दूसरा वर्जन बनाता है, Christmas is all around. Billy Mack के मैनेजर का नाम जो है, जो उसका मैनेजर होने के साथ साथ उसका बहुत अच्छा फ्रेंड भी है। बिली जो गाना रिकॉर्ड कर रहा है उसे खुद भी पता है कि वो गाना बकवास है, वो हिट नहीं हो सकता, लेकिन इसके बावजूद भी वो उस गाने को प्रमोट करने के लिए बहुत सारे शोज में जाता है। क्रिसमस पर जब उसका गाना रिलीज होता है तो उसका गाना सच में नंबर वन बन जाता है, जिससे बिली को बहुत खुशी होती है और उससे भी ज्यादा खुशी उसके मैनेजर जो को होती है। क्रिसमस पर बिली को एक बहुत अच्छी पार्टी का इनविटेशन मिलता है, लेकिन वो उस पार्टी में नहीं जाता, बल्कि वो क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए अपने मैनेजर और अपने दोस्त जो के पास आता है। वो दोनों रात भर शराब पीते हैं और एक दूसरे के साथ बहुत सारा टाइम स्पेंड करते हैं। इस लव स्टोरी में हमें दो दोस्तों के बीच का प्योर लव दिखाया गया है। कहानी की शुरुआत डैनियल से होती है। इन दिनों डैनियल बहुत उदास है क्योंकि हाल ही में उसकी बीवी की डेथ हुई है। डैनियल का एक स्टेपसन है जिसका नाम सैम है। अपनी मॉम के मरने के बाद सैम बहुत उदास होता है। वो अपनी मॉम को बहुत मिस करता है। डैनियल की एक फ्रेंड है जिसका नाम कैरन है। कैरन इस मुश्किल टाइम में डैनियल का बहुत साथ देती है। वो उसे हमेशा कंफर्ट करती है। डैनियल को हमेशा सैम की फिक्र होती है क्योंकि मॉम के मरने के बाद सैम ने हर किसी से बात करना छोड़ दिया है। कैरन उसे हमेशा समझाती है कि उसे अपने बेटे के साथ इमोशनली कनेक्ट होना पड़ेगा। डैनियल अपने बेटे सैम के साथ बात करने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन वो उसके साथ कनेक्ट नहीं कर पाता। एक दिन सैम उसे बताता है कि वो एक लड़की से प्यार करता है। वो उसके स्कूल में पढ़ती है। वो बहुत खूबसूरत है, हर कोई लड़का उससे प्यार करता है। उस लड़की को म्यूजिशियंस बहुत पसंद है, इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि मैं म्यूजिक बजाकर उसे इम्प्रेस करूंगा। सैम बहुत मेहनत करता है। उनके स्कूल में जब क्रिसमस का फंक्शन होता है तब सैम एक परफॉर्मेंस देता है जिसमें वो ड्रम बजाता है, लेकिन इसके बाद भी वो लड़की सैम को रिकॉग्नाइज नहीं करती। इससे सैम उदास हो जाता है। डैनियल उसे समझाता है कि उसे उस लड़की से बात करनी चाहिए। सैम उसे बताता है कि वो लड़की कुछ ही देर में वापस यू एस ए जाने वाली है। डैनियल कहता है कि अगर तुमने आज भी उस लड़की से बात नहीं की तो इसके लिए तुम्हें पूरी जिंदगी पछताना पड़ेगा। डैनियल अपने बेटे को यह सब समझा ही रहा था कि तभी उसकी मुलाकात कैरल से होती है। कैरल का बेटा सैम के साथ पढ़ता है। पहली ही मुलाकात में ये दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। डैनियल अपने बेटे सैम को लेकर एयरपोर्ट पहुंचता है। सैम एयरपोर्ट की सिक्योरिटी को चकमा देते हुए उसी लड़की के पास पहुंच जाता है। इस लड़की का नाम जोएना है। सैम को वो इसलिए पसंद है क्योंकि उसकी मदर का नाम भी जोएना था। सैम उस लड़की से बात करता है। वो लड़की भी सैम को पहचान लेती है। वो उसका नाम पहले से जानती थी। इस बात से सैम खुश हो जाता है, लेकिन तभी एयरपोर्ट की सिक्योरिटी उसे पकड़कर उसके पिता के पास ले आती है। लेकिन उसी वक्त वो लड़की सैम के पास आती है और सैम को किस करती है। उसके बाद वो यू एस ए चली जाती है। सैम उस लड़की से बात करके बहुत खुश हो जाता है। तीसरी कहानी की शुरुआत जेमी से होती है। जेमी एक राइटर है। वो शादीशुदा है। वो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है। आज उसे अपनी बीवी के साथ एक फ्रेंड की शादी में जाना था, लेकिन उसकी बीवी बीमारी का बहाना बनाती है, जिस वजह से जेमी को अकेले ही अपने फ्रेंड की शादी में जाना पड़ता है। लेकिन ऑफिस जाने से पहले जेमी घर आता है। अपने घर में उसे अपना भाई मिलता है। तभी जेमी को पता चलता है कि उसकी बीवी और उसके भाई के बीच नाजायज संबंध है, यानी उसकी बीवी उसे इतने टाइम से चीट कर रही थी। इस बात से जेमी का दिल टूट जाता है। वो कुछ दिनों के लिए अपनी फ्रेंच कॉटेज में रहने के लिए आता है, जहां पर वो एक नौकरानी को हायर करता है। इसका नाम ऑरेलिया होता है। ऑरेलिया पोर्चुगीज है, यानी ना ही उसे फ्रेंच आती है और ना ही उसे इंग्लिश आती है। जेमी ऑरेलिया के साथ इमोशनली कनेक्ट हो जाता है। ऑरेलिया जेमी का बहुत ख्याल रखती है, लेकिन वो दोनों एक दूसरे के साथ इशारों में बात करते हैं। ना ही जेमी को पोर्चुगीज आती है और ना ही ऑरेलिया को इंग्लिश और फ्रेंच आती है। इन दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाता है। वो दोनों एक दूसरे से प्यार का इजहार भी करते हैं, लेकिन उन्हें एक दूसरे की बात समझ ही नहीं आती। अब बहुत दिन बीत जाते हैं और फ्रेंच कॉटेज में जेमी का टाइम कंप्लीट हो जाता है। वो जाने से पहले ऑरेलिया को उसके घर पे ड्रॉप करता है, जहां पर जाने से पहले ऑरेलिया उसे किस करती है। ये दोनों जब एक दूसरे से दूर जाते हैं तो इन दोनों की आंखों में आंसू आ जाते हैं।
अब जेमी को अकेले रहते हुए कुछ टाइम बीत जाता है। उसे रियलाइज हो जाता है कि वो ऑरेलिया से बहुत प्यार करता है, वो उसके बिना नहीं जी पाएगा। इसीलिए वो वापस ऑरेलिया के गांव में चला जाता है, जहां पर उसे ऑरेलिया के पेरेंट्स मिलते हैं। वो उनसे कहता है कि मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। उसके पेरेंट्स उसे एक रेस्टोरेंट में लेकर जाते हैं जहां पर ऑरेलिया वेट्रेस का काम करती है। जेमी उस रेस्टोरेंट में मौजूद सभी लोगों के सामने ऑरेलिया से कहता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ और अपनी जिंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ। ऑरेलिया ये सुनकर बहुत खुश हो जाती है। वो उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है और उसके पास आकर उसे किस करती है। कहानी की शुरुआत में हम पीटर और मार्क को देखते हैं। ये दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं। आज पीटर की शादी होने वाली है। जिसके साथ पीटर शादी करने वाला है उस लड़की का नाम जूलियट है। वो बहुत खूबसूरत है। थोड़ी देर बाद पीटर और जूलियट शादी कर लेते हैं। इनकी शादी में मार्क एक बैंड को बुलाकर इन्हें सरप्राइज देता है और खुद इनकी शादी की वीडियो टेप बनाता है। शादी के कई दिन बाद तक जूलियट मार्क को बार बार कॉल करती है ताकि वो उससे शादी की वीडियो टेप और फोटोज ले सके, लेकिन मार्क उसकी कॉल को इग्नोर कर देता है। इसलिए एक दिन जूलियट मार्क के अपार्टमेंट पे चली जाती है। मार्क उसे अपार्टमेंट पर देखकर सरप्राइज हो जाता है। जूलियट उसे वो वीडियो टेप देने के लिए कहती है, लेकिन मार्क उससे कहता है कि वो वीडियो टेप मुझसे खो गई है। वो बहाने बनाता है, लेकिन जूलियट के बहुत बार इंसिस्ट करने पर वो उसे वो वीडियो टेप दे देता है। जूलियट उस वीडियो टेप को वहीं पर प्ले करती है। तभी उसे पता चलता है कि मार्क ने वीडियो टेप में उसके बहुत सारे क्लोजअप शॉट्स लिए हैं और यहाँ पर जूलियट को पता चलता है कि मार्क उसे वो वीडियो टेप क्यों नहीं दे रहा था। उसे समझ आ जाता है कि मार्क उससे बहुत प्यार करता है। ये सिचुएशन उनके लिए ऑकवर्ड बन जाती है, इसलिए जूलियट वहां से वापस पीटर के पास आ जाती है। लेकिन क्रिसमस ईव पर मार्क फिर से जूलियट के पास आता है और साइन बोर्ड्स के जरिए उससे कहता है कि वो उससे बहुत प्यार करता है, वो उसे जिंदगी में कभी भी भुला नहीं पाएगा और अपनी आखिरी सांस तक उससे प्यार करता रहेगा। अपनी बात उसे कहने के बाद मार्क वहां से जाने लगता है, लेकिन तभी जूलियट उसके पास आकर उसे किस करती है और उससे कहती है कि मैं तुम्हारे प्यार को समझ गई हूँ, लेकिन मैं पीटर को नहीं छोड़ सकती। वो मार्क को किस करती है, जिसके बाद मार्क भी अपने दिल को समझाता है कि उसका ये प्यार सक्सेसफुल नहीं हो सकता और लाइफ में आगे बढ़ जाता है। कहानी की शुरुआत में हमें एक प्राइम मिनिस्टर को दिखाया जाता है जो अभी अभी प्राइम मिनिस्टर बना है। पहली बार वो प्राइम मिनिस्टर की रेसिडेंस में आता है, जहां पर वो पूरे स्टाफ से मिलता है। इसी स्टाफ के बीच उसे एक लड़की मिलती है जिसका नाम नेटली है। इस प्राइम मिनिस्टर का नाम डेविड है। डेविड केरन का भाई है।
केरन को हम पहले देख चुके हैं, वो डेनियल की फ्रेंड है। डेविड और नेटली दोनों की शादी नहीं हुई है और ना ही वो किसी से प्यार करते हैं। काम के दौरान इनके बीच अक्सर नोकझोंक चलती रहती है। धीरे धीरे नेटली और डेविड एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। एक दिन डेविड के पास प्रेसिडेंट आते हैं। प्रेसिडेंट नेटली को देखकर उसके बारे में बुरी बातें कहता है और ये बात डेविड को बिल्कुल पसंद नहीं आती। बाद में जब डेविड और प्रेसिडेंट बात कर रहे थे तभी डेविड को कोई काम याद आता है। वो कमरे से बाहर आता है और तभी नेटली प्रेसिडेंट के पास उसे चाय देने के लिए जाती है, लेकिन प्रेसिडेंट नेटली के साथ बहुत बुरे तरीके से बिहेव करता है। उसी वक्त डेविड कमरे में आता है और वो नेटली और प्रेसिडेंट को इस हालत में देख लेता है। ये उनके लिए एक बहुत ही एम्बैरेसिंग मोमेंट बन जाता है। बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान प्राइम मिनिस्टर अपना पूरा गुस्सा प्रेसिडेंट पर निकाल देता है। इसके बाद डेविड अपनी एक मैनेजर को वहां पर बुलाता है और उसे नेटली को यहां से ट्रांसफर करने के लिए कहता है। इसके बाद डेविड के लिए एक दूसरी सर्वेंट अरेंज की जाती है। क्रिसमस ईव पर डेविड को बहुत सारे लोगों ने क्रिसमस की विशेस भेजी थी। इन्हीं कार्ड्स के बीच एक नेटली का कार्ड भी होता है जिसमें नेटली ने लिखा था कि प्रेसिडेंट की उस हरकत के लिए मैं आपसे माफी मांगती हूँ, उसमें मेरी कोई गलती नहीं थी, वो उन्हीं का बिहेवियर था, मैं सिर्फ आपकी हूँ और हमेशा आपकी ही रहूंगी। इसके बाद डेविड अपने एक आदमी से गाड़ी निकालने के लिए कहता है। वो तुरंत उसी गांव में पहुंच जाता है जहां पर नेटली अपने परिवार के साथ रहती है। प्राइम मिनिस्टर डेविड खुद एक एक घर में जाकर नेटली को ढूंढता है। आखिरकार उसे नेटली का घर मिल जाता है। नेटली प्राइम मिनिस्टर को वहां पर देखकर पूरी तरह से चौंक जाती है। उसके घर वाले भी प्राइम मिनिस्टर के आने से खुश हो जाते हैं। गाड़ी में नेटली उसे बताती है कि वो यहीं पास में ही एक स्कूल में जा रही है जहां पर एक फंक्शन होने वाला है। डेविड भी उसके साथ जाता है और इसी स्कूल में डेविड की मुलाकात अपनी बहन केरन से होती है। केरन भी वहां पर उसी फंक्शन के लिए आई हुई थी। दरअसल ये वही फंक्शन है जिसमें हमने डेनियल के बेटे सैम को परफॉर्म करते हुए देखा था। असल में ये कहानियां एक दूसरे के पैरेलल चल रही हैं, यानी ये सब कहानियां एक ही टाइम में घट रही हैं। डेविड के बेटे और बाकी बच्चों की परफॉर्मेंस खत्म होने के बाद जब स्टेज से पर्दा हटाया जाता है तब प्राइम मिनिस्टर डेविड और नेटली पर्दे के पीछे एक दूसरे को किस कर रहे थे। इस फंक्शन में मौजूद सभी लोग उन्हें देख लेते हैं। उनके पास भी अब कोई चारा नहीं बचता, इसीलिए वो भी सबके सामने अपने प्यार का इजहार करते हैं। इस कहानी की शुरुआत में हम एक एड एजेंसी के मालिक हैरी को देखते हैं। हैरी की शादी केरन के साथ हो चुकी है और केरन को आप सभी लोग अच्छे तरीके से जानते हैं, इसलिए मैंने शुरुआत में ही कहा था कि ये कहानियां एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं। हैरी के ऑफिस में मिया नाम की एक लड़की काम करती है।
मिया हैरी को बहुत पसंद करती है। वो हमेशा हैरी के साथ फ्लर्ट करते हुए बात करती है। हैरी को भी उसका फ्लर्ट करना अच्छा लगता है, इसलिए वो भी उसे नहीं टोकता। क्रिसमस ईव पर पार्टी मैनेज करने की जिम्मेदारी हैरी मिया को देता है। हैरी की लाइफ बहुत अच्छी चल रही थी। वो कैरन और अपने दो बच्चों के साथ अपनी जिंदगी हंसी खुशी बिता रहा था। लेकिन क्रिसमस पार्टी के दौरान हैरी मिया के साथ डांस करता है और डांस करते हुए उन्हें कैरन देख लेती है। कैरन इससे अनकंफर्टेबल हो जाती है। अगले दिन जब हैरी ऑफिस आता है तो मिया उससे क्रिसमस का गिफ्ट मांगती है। हालांकि हैरी ने उसके लिए गिफ्ट नहीं खरीदा था, लेकिन वो जब कैरन के साथ शॉपिंग करने के लिए जाता है तो वो एक बहाने से ज्वेलरी शॉप के अंदर घुस जाता है और मिया के लिए एक गोल्ड नेकलेस का गिफ्ट खरीदने लगता है। लेकिन उस गिफ्ट को गिफ्ट रैप करने में वो सेल्समैन बहुत टाइम लगाता है। तब तक वहां पर कैरन आ जाती है और वो उसे गिफ्ट खरीदते हुए देख लेती है। रात में कैरन हैरी की पॉकेट्स को चेक करती है, तभी उसे हैरी की पॉकेट में एक गोल्ड नेकलेस मिलता है। लेकिन जब रात में हैरी कैरन को गिफ्ट देता है तो उस गिफ्ट के अंदर वही बॉक्स होता है, लेकिन उस बॉक्स में वो गोल्ड नेकलेस नहीं होता, बल्कि उसमें एक सीडी होती है। यानी वो गिफ्ट हैरी ने मिया के लिए छुपा कर रखा था। और इस बात से कैरन को बहुत तकलीफ होती है कि उसके पति हैरी का चक्कर किसी और लड़की के साथ चल रहा है। अब यहाँ पर सीन स्कूल के उसी फंक्शन की तरफ मुड़ता है जहाँ पर हम इससे पहले मूवी के सभी कैरेक्टर्स को जाते हुए देख लेते हैं, जहाँ पर प्रोग्राम चल रहा था। इस प्रोग्राम में हैरी और कैरन के बच्चे भी पार्टिसिपेट कर रहे थे। लेकिन प्रोग्राम खत्म होने के बाद कैरन हैरी से कहती है कि तुम्हें कैसा लगेगा अगर तुम्हें पता चले कि तुम्हारे अलावा मेरा चक्कर किसी और के साथ भी चल रहा है। यानी वो हैरी को इनडायरेक्टली बताती है कि मुझे तुम्हारे चक्कर के बारे में सब कुछ पता है। रियलाइजेशन होने के बाद हैरी को अपने किए हुए पर बहुत पछतावा होता है। इसलिए प्रोग्राम खत्म होने के बाद हैरी अपनी बीवी कैरन और अपने बच्चों से माफी मांगता है और उनसे वादा करता है कि आगे से वो ऐसी कोई हरकत नहीं करेगा। मूवी के लास्ट सीन में हम डैनियल को कैरल के साथ देखते हैं। वो अपने बेटे सैम को लेकर एयरपोर्ट आया था, जहां पर जोएना वापस आने वाली थी। सैम जोएना से मिलता है और बहुत खुश हो जाता है। इसी एयरपोर्ट पर प्राइम मिनिस्टर भी वापस आता है और नेटली सभी के सामने उसे गले लगाती है और दोनों मीडिया के सामने अपनी रिलेशन को पब्लिक करते हैं। इसलिए हमने मूवी की शुरुआत में कहा था कि एयरपोर्ट के अराइवल गेट पर जो प्यार हमें दिखता है वो सच्चा प्यार होता है, उसमें कोई छल कपट नहीं होता। प्यार सिर्फ वो नहीं होता जो लड़के लड़कियों को होता है। प्यार हर जगह और हर इंसान के अंदर है, जैसे पेरेंट्स, बच्चे, भाई बहन, दोस्त वगैरह। इन सब से हम प्यार करते हैं और यही सच्चा प्यार है। बस आज के लिए बस इतना ही। आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए thank you, take care and good bye.